जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे tally prime में igst के साथ हम लोग बिलिंग कैसे करते हैं। सबसे पहले हमें जाना है क्रिएट कंपनी पे। क्रिएट पे जाने के बाद इंटर प्रेस करना है और एक कंपनी ड्रॉ करना है। जैसे कि हम यहाँ पे कंपनी एक एबीसी के नाम से ड्रॉ कर रहे हैं। एड्रेस आपको डाल लेना है, जैसे हम P A T N A Patna डाल लेते हैं। और स्टेट यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है लिस्ट से, तो स्टेट हम यहाँ से सेलेक्ट करने के बाद इंटर करते हैं और इंटर करके हम इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। जैसे एक्सेप्ट हो जाएगा तो आपका tally prime का जो है इंटरफेस कुछ इस तरह से दिखेगा, कंपनी क्रिएटेड सक्सेसफुली। अब यहाँ पे मुझे जीएसटी पे वर्क करना है, तो जीएसटी पे वर्क करने के लिए हमें जीएसटी ऑप्शन यस करने हैं। जो आपको राइट हैंड साइड में टैक्सेशन का एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा जीएसटी का, enable goods and service tax. आपको enable goods and service tax को यस करना है। यस करने के बाद इंटर प्रेस करना है। जैसे आप इंटर प्रेस करेंगे, यहाँ पे एक आपको इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा जीएसटी डिटेल्स डालने का, जिसमें state Bihar, type regular, GST number यहाँ पे पुट करने के बाद इंटर करेंगे और इसे आप एक्सेप्ट कर लेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद फाइनल एक्सेप्ट हम यहाँ पे कर लेते हैं। अब ये आपकी कंपनी एबीसी के नाम से क्रिएट हो चुकी है। अब यहाँ पे हम लोग बिलिंग का वर्क करेंगे। वर्क करने के लिए यहाँ से हम जाएंगे वाउचर में। वाउचर में जाने के बाद सबसे पहले हम परचेज की एंट्री करेंगे। purchase entry करने के लिए हम यहाँ से परचेज ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, परचेज खुल जाएगा। सप्लायर्स इनवॉइस नंबर यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा। दोस्तों, अगर ये इंटरफेस आपको दिखाई नहीं देता है तो आपको यहाँ से चेंज मोड ऑप्शन पे क्लिक करना है और आइटम इनवॉइस ऑप्शन को चूज़ करना है। अगर आप यहाँ पे अकाउंटिंग या फिर एज वाउचर को चूज़ किए हैं तो वो इंटरफेस आपको दिखाई नहीं देगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ से चेंज मोड पे क्लिक करना है, आइटम इनवॉइस मोड को सेलेक्ट करना है, देन इंटर करना है। अब यहाँ पे सप्लायर्स इनवॉइस नंबर आपको डाल लेना है। इनवॉइस नंबर डालने के बाद डेट डाल लेना है। पार्टीज नेम, हम जिस पार्टी से परचेज कर रहे हैं उसका नाम डालेंगे। तो नाम डालने के लिए हमें जाना है यहाँ से क्रिएट ऑप्शन पे, देन इंटर करना है। एक नाम बना लेते हैं हम यहाँ पे, जैसे राज नाम से, जिस पार्टी से हम परचेज करेंगे। अब ये राज का लेजर जो है अंडर जाएगा सन्ड्री क्रेडिटर में। यहाँ से सन्ड्री क्रेडिटर डालेंगे, maintain balance bill by bill को यस करेंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अगर राज का जीएसटी नंबर आपको पता है तो यहाँ पे एक जीएसटी नंबर पूछा जाएगा, तो जीएसटी नंबर आप राज का यहाँ पे डाल लेंगे। इंटर करने के बाद आप इसे एक्सेप्ट कर लेंगे, इंटर और फिर से एक्सेप्ट। अब आपसे पूछा जाएगा परचेज का लेजर। दोस्तों, अगर आपके पास सिंगल आइटम पे ट्रांजैक्शन करना है, सी-, सिंगल आइटम जीएसटी पे, मतलब जैसे एक ही प्रकार के आइटम है या फिर एक दो प्रकार के आइटम है जिसमें सेम जीएसटी यूज होते हैं, जैसे 12% यूज रहे तो 12% ही है, 18% है तो 18% ही है। अगर मल्टीपल है तो उसके लिए हम लोग एंट्री को थोड़ा सा चेंज करते हैं। तो आइए हम यहाँ पे देखेंगे मल्टीपल जीएसटी यूज़ करना। तो करना क्या है, आपको परचेज में परचेज का लेजर बनाना है, तो यहाँ से क्रिएट ऑप्शन में जाना है और लिखना है परचेज।
परचेज लिखने के बाद अंडर जो है वो परचेज को परचेज अकाउंट में डालेंगे। तो यहाँ से परचेज अकाउंट में डालने के बाद type of ledger not applicable, GST को अप्लीकेबल करेंगे और डिटेल्स को यहाँ से नो रखेंगे, क्योंकि हमें मल्टीपल जीएसटी पे वर्क करना है। अगर दोस्तों मल्टीपल जीएसटी पे वर्क नहीं करना होता तो हम डिटेल्स को यस करके और यहीं पे ही जीएसटी का हम टोटली जितना परसेंट डालना है वो हम पुट कर लेते, लेकिन हमें मल्टीपल पे वर्क करना है इसलिए हम इसे नो रखेंगे। टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स रखेंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अब name of item alt C करके एक आइटम बना लेते हैं, जैसे S H I R T shirt. Under हम प्राइमरी में डालेंगे, कैटेगरी भी नॉट अप्लीकेबल रखेंगे, इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। यूनिट में हम क्रिएट ऑप्शन पे क्लिक करके हम यहाँ पे यूनिट बनाएंगे पीसीएस के नाम से, पूरा नाम पी आई सी ई एस हो जाएगा और यूनिकोड में हम पीसीएस को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। नंबर ऑफ डेसिमल पहले जीरो रहेगा, देन इंटर करके हम इसे एक्सेप्ट करेंगे। लेकिन एक्सेप्ट करने से पहले यहाँ पे स्टेटरी डिटेल्स का एक ऑप्शन दिखाई देगा, जिसमें जीएसटी अप्लीकेबल को अप्लीकेबल करेंगे, देन जीएसटी डिटेल्स को हम यहाँ यस करेंगे। हमें जीएसटी डिटेल्स यहाँ यस करना है। परचेज के लेजर में मैंने आपको मना किया था, लेकिन यहाँ पे शर्ट जो आइटम है आपका उसके लेजर में आपको यस करना है। अब यहाँ से आपको कुछ डिटेल्स पूछे जाएंगे, description, HSN code, calculation, taxability, integrated tax, central tax, state tax, ये सारी चीज़ पूछे जाएंगे। दोस्तों कभी-कभी होता क्या है कि ये सारे डिटेल्स आपके सिस्टम में नहीं दिखाई देते हैं, उस सिचुएशन में कीबोर्ड का एफ ट्वेल्व प्रेस करना है और अगर इन सारे ऑप्शन को अगर आप नो कर लेते हैं तो देखिए कितने कम ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। हो सके आप भी वहीं पे गए हो और इतना ही ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा हो तो आप यहाँ से और सारे ऑप्शन लाने के लिए एफ ट्वेल्व प्रेस करेंगे और यहाँ से एच एस एन कोड का डिटेल्स चाहिए तो यस कर लेंगे, अगर आपको गुड्स का टाइप चाहिए तो यस कर लेंगे, कैलकुलेशन चाहिए तो यस कर लेंगे, इनपुट क्रेडिट चाहिए तो यस कर लेंगे, कैलकुलेशन वैल्यू टाइप चाहिए तो यस कर लेंगे, लेकिन show all GST tax type इसको नो रखेंगे। आई जी एस टी पे काम करना है ना, इसीलिए तो इसे नो रखेंगे तो ये सारे चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। डिस्क्रिप्शन में हम टाइप करेंगे गुड्स, एच एस एन कोड जो होगा शॉर्ट का वो डाल लेंगे, कैलकुलेशन टाइप में ऑन वैल्यू डालेंगे, टैक्सेबिलिटी में हम यहाँ से टैक्सेबल डालेंगे और इंटर करने के बाद इंटीग्रेटेड टैक्स यानी आई जी एस टी कितना, तो बारह परसेंट। उसके बाद एक्सेप्ट, क्वांटिटी वन हंड्रेड पीस फाइव हंड्रेड के रेट से अमाउंट आ जाएगा, इंटर। अब फिर अल्ट सी करेंगे और यहाँ पे एक बना लेते हैं एफ आर ओ सी के फ्रॉक के नाम से, इंटर, अंडर प्राइमरी कैटेगरी भी नॉट अप्लीकेबल, यूनिट में हम पीस को डाल लेंगे, बना हुआ है मेरे पास क्योंकि फ्रॉक भी पीस में बिकता है। स्टैंडर्ड रेट नो रहेगा, जीएसटी को अप्लीकेबल करेंगे और डिटेल्स को हम यहाँ से यस करेंगे। डिस्क्रिप्शन में गुड्स को टाइप करेंगे, एच एस एन कोड में कोड डालेंगे, देन कैलकुलेशन टाइप को ऑन वैल्यू रखेंगे, टैक्सेबिलिटी हम यहाँ से टैक्सेबल सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद इंटर करके नीचे आएंगे तो इंटीग्रेटेड टैक्स, मान लिया जाए सपोज इस पे अठारह परसेंट टैक्स है तो हम अठारह परसेंट डाल रहे हैं, केस जीरो, टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स डालते हुए इसे हम एक्सेप्ट करेंगे। क्वांटिटी सिक्स हंड्रेड पीस, रेट एट हंड्रेड के रेट से इंटर करेंगे, अमाउंट आ जाएगा। अब एक बार मान लिया जाए आइटम अब मेरा खत्म हो चुका, दो आइटम है, अगर तीसरा हो तो इसी तरह तीसरा जब डालिए अल्ट सी करके, चौथा हो तो चौथा डालिए। लेकिन अब मेरे पास आगे का प्रोडक्ट नहीं है, हम यहाँ पे अब इसी बिल को बनाना चाहते हैं तो इंटर करेंगे एक बार और अल्ट सी से एक लेजर बनाएंगे आई जी एस टी के नाम से, अंडर जाएगा ड्यूटीज एंड टैक्सेज में। कोई भी टैक्सेज होता है अंडर ड्यूटीज एंड टैक्सेज में ही जाता है। यहाँ से जीएसटी को सेलेक्ट करेंगे, टैक्स का टाइप जो हो जाएगा इंटीग्रेटेड टैक्स हो जाएगा। परसेंटेज पहले के लिए हम बनाते हैं बारह परसेंट पे, राउंडिंग मेथड नॉट अप्लीकेबल और इसे हम एक्सेप्ट करेंगे। तो बारह परसेंट का टैक्स यहाँ पे अभी शो नहीं हो रहा है। अब क्यों नहीं हो रहा है ये चीज़ को हम क्लियर कर दें आपको। दोस्तों कभी-कभी आप भी बिल बनाते होंगे जिसमें igst या फिर जीएसटी वगैरह लगाते हैं तो वहाँ पे ऑटोमेटिक टैक्स नहीं कटता। ये काफ़ी स्टूडेंट का प्रॉब्लम होता है। लेकिन ये प्रॉब्लम आखिर आया कहाँ पे, मैंने सब कुछ सही किया था, लेकिन एक गलती है कि igst सेम स्टेट में काम नहीं करता है, जबकि मेरी कंपनी बिहार की है और मैंने पार्टी नेम भी बिहार का ही रख लेकर के रखा है, इसलिए igst वर्क नहीं किया है। तो हम इस राज के लेजर को चेंज करेंगे, यहीं पे राज के लेजर पे क्लिक करेंगे, कंट्रोल इंटर करेंगे और राज के लेजर हम यहाँ से चेंज करके इसके एड्रेस को चेंज करेंगे। तो चलिए एड्रेस हम यहाँ पे कर लेते हैं, मान लिया जाए उत्तर प्रदेश। अब यहाँ से हम उत्तर प्रदेश को सेलेक्ट कर लेते हैं। अब राहुल का जो है स्टेट चेंज हो गया, अब आसानी से आपका जीएसटी कटेगा। एक बार इंटर करेंगे तो एक बार और डिटेल्स पूछेगा, यहाँ पे भी पार्टी डिटेल्स पूछता है, जो फर्स्ट टाइम आप डाले थे वही रह जाता है, तो आपको यहाँ पे भी उत्तर प्रदेश को सेलेक्ट करना होगा, you for Uttar Pradesh. Enter कर रहे हैं और इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब ज़रा दोस्तों आप देखेंगे कि आसानी से आपका igst यहाँ पे कैलकुलेट हो चुका है। तो आपको एक चीज़ और आ गया कि आपका अगर igst में प्रॉब्लम हो रहा है तो आपकी गलती मिस्टेक यहीं पे होगी, राइट। फिर अल्ट सी करेंगे और एक और बनाएंगे igst के नाम से लेजर, ये रहेगा अठारह परसेंट के लिए, तो igst हम इसके अठारह परसेंट कर देते हैं, राइट, ताकि समझ में आए अठारह परसेंट। इंटर। अब यहाँ डालेंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेज में, तो यहाँ कर लेते हैं हम duties and taxes, D for duties and taxes. यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे जीएसटी, इंटीग्रेटेड टैक्स अठारह percent, rounding method not applicable और एक्सेप्ट। अब यहाँ पे थोड़ा सा हम इसको भी चेंज करके और igst बारह परसेंट कर देते हैं ताकि फ्रेश तरीके से दिखे, क्योंकि फ्रेश रहता है तो बेटर रहता है, सब कुछ वही रहेगा। बस हम यहाँ पे सिर्फ नाम चेंज किए हैं ताकि दोनों का पता चले। अब ये बारह परसेंट जो टैक्स कटा है वो शॉर्ट पे कटा है, अठारह परसेंट जो टैक्स कटा है वो फ्रॉक पे कटा है। तो इससे आपको ये होगा कि आप मल्टीपल आइटम को वन टाइम एक ही बिलिंग में आप कवर कर सकते हैं। इंटर करने के बाद फाइनली इसे एक्सेप्ट कर लें और कोई चेंजिंग नहीं करनी है आपकी, ये परचेस की एंट्री हो जाएगी। अब आपको सेल्स करनी है तो सेल्स करने के लिए सेल्स पे क्लिक करें, सेल्स खुलेगा। पार्टी नेम हम यहाँ पे क्रिएट ऑप्शन पे जाकर के बना लेते हैं, एक पार्टी बना लेते हैं अमित के नाम से। अंडर हम डालेंगे सन्ड्री डेटर्स में क्योंकि इसे हम बेचने वाले हैं। बिल बाय बिल को यस रखते हुए इसका स्टेट हम आसाम ही सेलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि सेम स्टेट में igst वर्क नहीं करेगा। अगर अमित के पास जीएसटी नंबर नहीं है तो अनरजिस्टर्ड भी डाल सकते हैं और इसे एक्सेप्ट कर लेंगे।
अमित असम, राइट, इंटर करके एक्सेप्ट। अब यहाँ पे सेल्स का लेजर पूछा जाएगा आपसे, तो ये सेल्स के लेजर में हम डायरेक्ट जंप कर गए हैं सेल्स का लेजर। तो हम यहाँ से क्रिएट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो सेल्स का लेजर आ जाएगा। तो हमें तो सेल्स का लेजर चाहिए ही, तो सेल्स का लेजर हम एक बनाएंगे, अंडर डालेंगे इसको सेल्स अकाउंट में। Type of ledger not applicable, GST applicable और डिटेल्स, तो डिटेल्स आपका नो रहेगा और सप्लाई गुड्स और एक्सेप्ट। अब यहाँ पे नेम ऑफ आइटम डाल लेते हैं, जैसे मान लीजिए पहले शॉर्ट है तो शॉर्ट डाल लेते हैं पचास पीस, रेट नाइन हंड्रेड के रेट से डाल लेते हैं। दूसरा फ्रॉक, ये भी पचास पीस ले लेते हैं इलेवन हंड्रेड के रेट से। एक बार इंटर करेंगे, यहाँ पे भी आई जी एस टी चार्ज करेंगे बारह परसेंट इंटर और आई जी एस टी अठारह परसेंट, दोनों टैक्स ऑटोमेटिक कट जाएगा। इंटर करने के बाद यहाँ से भी इंटर करके हम इसे फाइनली एक्सेप्ट कर लेंगे, इसमें कोई चेंजिंग नहीं करना, सिर्फ इंटर करके एक्सेप्ट कर लेना है। ये बिल आपका तैयार हो चुका है। एस्केप से बैक जाएंगे। बिल प्रिंट करने का हो तो आपको डेबुक में जाना होता है, आपको गेटवे ऑफ टैली में जाने के बाद, यानी एस्केप से जाइए गेटवे ऑफ टैली, देन जाइए डेबुक में। डेबुक में जाने के बाद सेल्स बिल को सेलेक्ट कीजिए, देन इंटर कीजिए। ऑल्ट के साथ पी बटन प्रेस कीजिए, यहाँ से प्रिंट ऑप्शन का सिंबल आ जाएगा आपको, ऑल्ट पी, यहाँ से प्रिंट। अदरवाइज अगर शॉर्टकट की याद नहीं है तो यहाँ पे भी क्लिक कीजिए, करंट पे क्लिक कीजिए। प्रीव्यू आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, ये प्रीव्यू आपको दिखा देगा। प्रिंट करना होता है तो यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। अगर दोस्तों इस बिल को सेव करके और किसी के मेल पे भेजना है तो, तो थोड़ा सा दिक्कत होगा। आपको करना क्या है, देखिए आपको प्रिंट ऑप्शन पे क्लिक करना है। प्रिंट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद डेस्कटॉप पे जाना है और एक्सपी फाइल का नाम शो कर रहा है, तो हम यहाँ पे मान लिया जाए ये बिल किसके नाम से था, किसी के भी नाम से था, हम ए बी बिल दे देते हैं, ठीक है, और एक्स पी एस डॉक्यूमेंट में इसे सेव कर लेते हैं, तो ये सेव हो जाएगा। हम यहाँ से ये देखिए मेरा बिल है। अब मेल पे आपको ट्रांसफ़र करना है तो यहाँ से क्या कीजिए, आप गूगल खोलिए। गूगल खोलने के बाद जो मेल से भेजना होता है वो मेल यहाँ पे ओपन कीजिए। मेल ओपन करने के बाद यहाँ से आपको कंपोज का एक ऑप्शन दिखाई देगा। जब मेल ओपन हो जाएगा तो ये रहा आपका ऑप्शन कंपोज का, यहाँ पे क्लिक कीजिए। और कंपोज क्लिक करने के बाद आपको फाइल अटैच, अभी लोडिंग ले रहा है, थोड़ा टाइम बाद फाइल अटैचमेंट का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे मेल टाइप कीजिए जहाँ भेजना है, अटैच फाइल में जाइए और अपने फाइल को सेलेक्ट कीजिए। तो हम यहाँ से अपने फाइल को सेलेक्ट कर लेते हैं, कौन सा फाइल रहा, तो बिल का ए बी बिल ये वाला फाइल है, ओपन कर लेते हैं। और यहाँ पे अपना जो भी है वो डाल लीजिए जहाँ पे आप भेजना चाहते हैं, जो भी at the rate of Gmail dot com, ये फाइल अटैच हो जाएगा। देन सेंड ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, ये बिल आपका ऑटोमेटिक सेंड हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप आसानी से बिल को सेंड कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं या फिर कहीं पे भेज सकते हैं। प्रिंट करना हो तो राइट क्लिक कीजिए, राइट क्लिक करने के बाद प्रिंट का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे प्रिंट ऑप्शन पे जाइए और यहाँ से प्रिंटर का नाम सेलेक्ट कीजिए, जो भी कंपनी का प्रिंटर है, और यहाँ से आप प्रिंट कर दीजिए, ये प्रिंट आउट हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप आसानी से बिल को बना सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो इसी कंटेंट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।